Hello Dosto, आज हम बात करने वाले हैं कि बहुत से लोग जल्दी give up क्यों कर देते हैं। शुरुआत तो करते हैं बहुत एंथुजियास्टिक होकर, बहुत एनर्जी से, लेकिन बहुत ही जल्दी बोर हो जाते हैं, स्लो हो जाते हैं और धीरे धीरे give up कर देते हैं। तो आज हम इसी बारे में जानेंगे कि लोग give up क्यों कर देते हैं। आज जो पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूं, हो सकता है उनमें से कुछ गलतियां आप भी कर रहे हो, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना और अगर आप भी उनमें से कुछ गलतियां कर रहे हो तो उस गलतियों को खत्म करना, ताकि आप जो भी करना चाहते हैं उसमें सफल हो सके और give up ना करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पे आप बहुत ही इंफॉर्मेटिव और Motivational वीडियोस देख सकते हैं। और बेल के आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मैं Kumar Saurabh, आपका थॉट Curator. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि लोग जल्दी give up क्यों कर देते हैं। पहला रीजन, एक्सपेक्ट फास्ट रिजल्ट्स। हम जब भी कोई नया काम शुरू करते हैं, हम सोचते हैं कि बहुत जल्दी उसका रिजल्ट आ जाए। अगर हम कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बहुत जल्दी उसका रिजल्ट आ जाए। कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो हमें लगता है कि बहुत जल्दी बिजनेस स्टैब्लिश हो जाए और हम बहुत सारे पैसे कमाने लग जाए। यूट्यूब चैनल बनाते हैं और हम सोचते हैं कि चैनल बहुत जल्दी ग्रो हो जाए, लेकिन ये सब चीजें नहीं हो सकती है। किसी भी बड़े काम को होने के लिए कुछ टाइम लगता है, तो आपको ये सोचना होगा और धैर्य रखना होगा आपके समय के लिए और मेहनत करते रहना होगा। दूसरा reason, stop believing in themselves. धीरे धीरे जैसे ही काम आगे बढ़ता है, थोड़ी सी परेशानियां बढ़ती है, तो उसमें इंसान अपने ऊपर से भरोसा खो देता है, अपने ऊपर बिलीव करना खो देता है। इस वजह से क्या होता है, वो धीरे धीरे सोचता है कि मुझसे नहीं हो सकता, ये मेरे बस की बात नहीं है, और धीरे धीरे उस चीज को छोड़ देता है। तीसरा reason, get stuck in the past. होता यह है, जब भी हम काम करना शुरू करते हैं या कुछ नया करते हैं तो हमेशा स्टार्टिंग के दिनों में हम फेल होते हैं, राइट? सबके साथ होता है, किसी के साथ नई बात नहीं है। Fail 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 then success. लेकिन कुछ लोग उस फेलियर से बाहर ही नहीं निकल पाते हैं और पास्ट में ही अटके रह जाते हैं कि मेरे साथ ये हुआ था, मेरे साथ ये हुआ था, मेरे साथ ये हुआ था। उसको छोड़ के आगे की तरफ बढ़ने के बारे में सोचना चाहिए। चौथा रीजन, fear of future. बहुत से लोग तो फ्यूचर से इतना डरते हैं कि उसी के बारे में सोचते रहते हैं कि फ्यूचर में फेल हो गया तो क्या होगा, फ्यूचर में फेल हो गया तो क्या होगा। इसीलिए वो अपना हंड्रेड परसेंट दे ही नहीं पाते काम में, क्योंकि वो पहले से ही डर रहे होते हैं कि फ्यूचर में अगर फेल हो गए वो तो क्या होगा। अगला रीजन, बहुत से लोग सोचते हैं कि उनके साथ जो प्रॉब्लम हो रही है वो यूनिक है, लेकिन ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। जिस प्रॉब्लम से आप गुजर रहे हैं या जिस प्रॉब्लम से वो बंदा गुजर रहा है, उससे बहुत सारे लोग पहले ही गुजर चुके हैं, लेकिन उनको उन्होंने ओवरकम किया है, तब जाकर के सक्सेसफुल हुए हैं। कोई भी सक्सेसफुल व्यक्ति ऐसे ही सक्सेसफुल नहीं हो गया है, सबके साथ कुछ ना कुछ परेशानी आई है, और कुछ क्या बहुत सी परेशानी आई है, लेकिन उसको ओवरकम जिसने किया है वही ऊपर पहुंच पाया है, वही सक्सेसफुल हो पाया है। छठा, रेजिस्ट द चेंज. आपको पता है कुछ भी चीज परमानेंट हो ना हो, लेकिन एक चीज परमानेंट होती है, वो है चेंज। तो अगर आपकी जिंदगी में कोई भी चेंज आता है, जब भी आप कोई नया काम शुरू करते हैं, आपकी जिंदगी में कुछ नया इवेंट होता है, तो कुछ चेंज वो अपने साथ लेके आता है। तो ये बहुत जरूरी है कि आप उस चेंज को कॉप अप करें। ऐसा नहीं कि उस चेंज से भागने लग जाए कि ये चेंज मैं नहीं सह सकता, नहीं सह सकता। अगर कुछ चेंज हो रहा है तो उसको एक्सेप्ट करना होगा कि हाँ ये चेंज हो रहा है, और उसके साथ आप कैसे लिव कर सकते हैं, उसके साथ आप कैसे जी सकते हैं, उसके साथ आप कैसे कॉप अप कर सकते हैं। सातवां reason, give up their powers. जब हम काम शुरू करते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, तो हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स आती है, उस काम को लेकर प्रॉब्लम्स आती है, तब हम ये सोचते हैं कि भाई साहब ये मेरे बस की तो बात है नहीं, तो ये मैं नहीं कर सकता हूँ, और इस तरीके से हम उस काम को give up कर देते हैं। लेकिन आपको ये समझना होगा कि हम कुछ भी कर सकते हैं अगर हम ठान ले तो। आठवां, बिलीव इन देयर वीकनेसेस। हर एक इंसान की लाइफ में कोई ना कोई वीकनेसेस होती है। कोई भी बंदा परफेक्ट नहीं है, कोई किसी तरीके से वीक है तो कोई किसी तरीके से वीक है, लेकिन वीकनेस के साथ साथ हमें स्ट्रेंथ भी होता है जिसको हम अनदेखा कर देते हैं और सिर्फ हम अपने वीकनेसेस के बारे में सोचते हैं कि यार इसकी तरफ मैं ये नहीं कर सकता हूँ या उसकी तरफ मैं ये नहीं कर सकता हूँ, मैं ये चीज़ नहीं कर सकता, मैं वो चीज़ नहीं कर सकता, और इसी चक्कर में उस सोचते सोचते ही चीज़ों को give up कर देते हैं। अगला रीज़न, फेल होने का इतना डर होता है कि सक्सेस होने की खुशी ही भूल जाते हैं। हम लोग सिर्फ फेलियर्स के बारे में सोचते हैं कि फेल होंगे तो क्या होगा, फेल होंगे तो क्या होगा, लेकिन इस बारे में नहीं सोचते कि अगर हम सक्सेस हो गए तो क्या होगा, तो हमें क्या चीज़ मिल सकता है, हम अपने सपने कैसे पूरे कर सकते हैं। तो हमें सिर्फ अपने सक्सेस के बारे में सोचना चाहिए, एंड रिजल्ट के बारे में सोचना चाहिए कि जिस दिन हम सक्सेस हो गए तो उस दिन हमारी लाइफ क्या होगी। अगला रीज़न कि वो विजुअलाइज नहीं करते हैं कि अगर सक्सेस मिल जाता है तो किस जगह पहुंच जाएंगे, क्या होगी उनकी लाइफ और किस तरीके से उनकी लाइफस्टाइल हो जाएगी, उन्होंने जो सपने सोचे हुए हैं वो पूरे हो जाएंगे, वो कहाँ पे होंगे, किस तरीके से होंगे। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है कि आप अपने सक्सेस को विजुअलाइज करें। अगर आप चाहते हैं कि आप आईएएस ऑफिसर बन जाएं तो आईएएस ऑफिसर बन के विजुअलाइज कीजिए कि एक दिन आप आईएएस ऑफिसर बन गए हैं तब आपकी लाइफ क्या होगी। और जब भी कोई काम शुरू करते हैं तो ये भूल जाइए कि आपके पास कुछ खोने के लिए है, सिर्फ ये याद रखिए कि आपके पास सिर्फ पाने के लिए है, खोने के लिए कुछ भी नहीं है। अगला रीज़न है ओवरवर्क। जब भी हम काम शुरू करते हैं तो बहुत एनर्जेटिक होते हैं, बहुत पॉजिटिव होते हैं, तो हम दिन रात दिन रात उसी काम को करते रहते हैं। दिन रात हम सोचते रहते हैं कि हम काम को कैसे करें, बेहतर कैसे बने, बेहतर कैसे बने, परफेक्ट कैसे बने। इस चक्कर में हम बहुत ज़्यादा काम करते हैं जिससे हमारे दिमाग पर बहुत प्रेशर हो जाता है और हम उसको प्रेशर को झेल नहीं पाते। और उसके बाद जब भी कोई प्रॉब्लम आता है तो हम सोचते हैं इतनी मेहनत हमने करी है, इतनी मेहनत हम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी सफल नहीं हो रहे हैं, तो हमसे ये नहीं होगा, और इस वजह से वो give up कर देते हैं। इसीलिए आपको हमेशा एक बैलेंस बना करके चलना होगा कि आपको काम के साथ साथ आपको रिलैक्स भी बहुत ज़रूरी है। आपको ये भी सोचना होगा कि आप काम तो कर रहे हैं लेकिन उस काम को बैलेंस बना कर चलिए अपने लाइफ के साथ, ताकि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील ना करें उस काम को लेकर के और उस काम को लंबे समय तक कर सके, क्योंकि कोई भी काम एक या दो दिन में नहीं होता है, आपको उसको लंबा लेकर के जाना होता है। अगला रीजन, बहुत से लोग छोटे छोटे फेलियर्स को ये सोचते हैं कि एक सिग्नल है कि हम वापस लौट जाएं, इस काम को खत्म कर दें। ये नहीं सोचते कि ये फेलियर एक एक्सपीरियंस है जिसको सीढ़ी बनाकर हम सक्सेस तक पहुंच सकते हैं। वो सोचते हैं कि ये सिग्नल है कि अब मुझे ये काम बंद करना चाहिए, ये मेरे बस की बात नहीं है। अगला पॉइंट है फील सॉरी फॉर देमसेल्फ। ऐसा होता है कि हम पास में कई बार फेल हुए होते हैं, हमारे साथ कुछ ऐसी घटनाएं घटी होती हैं जो बिल्कुल अच्छी नहीं होती है, तो हम लोग उसी पे स्टक होकर रह जाते हैं कि मैं ये नहीं कर पाया था, मैं ये नहीं कर पाया था, मेरी ज़िंदगी तो ऐसी है, मेरे पास ये रिसोर्सेज नहीं थे, मेरे पास वो रिसोर्सेज नहीं थे, और उसी चीज़ में अटके रह जाते हैं और ज़िंदगी भर उसको एक एक्सक्यूज़ बना के चलते हैं कि मेरे पास ये चीज़ नहीं था इसलिए मैं ये नहीं कर पाया। और वो चीज़ें धीरे धीरे उनकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है और उनकी लाइफ का पार्ट बन जाता है और एक माइंडसेट डेवलप हो जाता है उनका, जिससे वो सोचते हैं कि आज मैं अगर सक्सेसफुल नहीं हूँ तो इन रीजनों की वजह से नहीं हूँ, और वो आगे कुछ करने की सोचते ही नहीं है और वो यही सोचते रहते हैं कि पास्ट में जो हुआ था उसी की वजह से आज मैं सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा हूँ, और इस वजह से ये give up कर देते हैं।
तो ये थे कुछ पॉइंट्स और रीजंस जिसकी वजह से लोग बहुत जल्दी give up कर देते हैं। आप भी इनमें से कोई गलतियां कर रहे हैं तो हमें comment box में लिख के बताइए और हमें यह भी बताइए कि आप इसको ठीक करने के लिए क्या कर रहे हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो एक लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों और family member के साथ इसको शेयर करना और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल के आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अभी के लिए बाय बाय, जल्दी मिलूंगा नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay happy, stay safe, stay motivated. Bye bye.